Hi friends, welcome back to my channel natural and beauty cares and healthy tip for kitchen. आज मैं आलू बिरयानी की Recipe लेके आई हूँ। देख सकते हैं हमारा आलू बिरयानी कितना स्पाइसी और कितना हेल्दी लग रहा है। ये आलू बिरयानी का प्लेटिंग भी आप देख सकते हैं। ये हेल्दी सिर्फ आलू के साथ मसाला ग्रेप करके बनाया गया है। एक बार ये आलू बिरयानी ट्राई कीजिए, बहुत ही हेल्दी और बहुत ही टेस्टी लगेगा आपको। आप दोबारा मुझे कमेंट में बताइएगा कि आलू बिरयानी आपको कैसा लगेगा और कैसा लग रहा है। एक बार आप घर में ट्राई कीजिए। तो ये आलू बिरयानी बनाने की Recipe की को जानने के लिए हम अपना वीडियो आगे स्टार्ट करने करने जा रहे हैं। Let get started for my aloo biryani recipe. पहले हम कढ़ाई, हमारा तेल गरम हो चुका है, उसमें प्याज डाल देंगे। प्याज बारीक कटा ही होगा। प्याज डाल के हल्का सा प्याज को चला देंगे पहले, ताकि अब हमारा प्याज हल्का हल्का लाल हो जाएगा तो उसमें आलू को डाल देंगे। ये बॉईल किया हुआ आलू है और दो पीस ही कटा, दो पीस कटा हुआ है, बड़ा बड़ा साइज। तो इसको हम डाल देंगे और इसको हम अच्छी तरह से आलू को मिक्स कर लेंगे ताकि जो तेल और आलू का प्याज का गुडनेस है वो हमारे आलू सोक कर लें। जब सोक कर लेगा ये तो हम इसको निकाल देंगे। और ये हमारा पानी बॉईल करने के लिए रख दिए हैं फ्राइड राइस के लिए, इसका चावल के लिए। अब देख सकते हैं हमारा प्याज लाल हो चुका है, आलू को निकाल चुके हैं। अब इसमें हम मसाला देंगे। प्याज आलू हम निकाल चुके हैं, देखिए हमारा आलू लाल हो चुका है। अब प्याज भी हमारा लाल हो गया। इसमें दो तेज़ पत्ता को अच्छे से मिक्स कर लिए पहले प्याज में। अब इसमें एक टमाटर बारीक कटा हुआ, इसको भी मिक्स कर लेंगे अच्छे से। अब इसमें इसमें एक tablespoon नमक और one and half tablespoon नमक इसमें देंगे। आप अपनी स्वाद अनुसार भी दे सकते हैं। और हल्दी हाफ tablespoon देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे, क्योंकि नमक देने से ही हमारा टमाटर जल्दी सॉफ्ट हो जाएगा।
चार कच्चा मिर्च, एक tablespoon इसमें हम Lal mirch powder देंगे। One and half tablespoon, थोड़ा स्पाइस बिरयानी में रहने से अच्छा लगता है और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप स्पाइस अपनी आवश्यकता अनुसार भी दे सकते हैं। हमें थोड़ा बिरयानी में स्पाइस अच्छा लगता है, इसीलिए थोड़ा ज़्यादा one and half tablespoon दिए। और ये है मिर्चा, ये है मसाला जिसमें है Jeera, Dhaniya और गोल मिर्च का मिक्स किया हुआ पाउडर है, वो वन tablespoon इसमें डाल देंगे। अब इसको अच्छे से इस मसाले को डाल के और ग्रेव को मिक्स करेंगे। अब ये है लहसुन और अदरक का पेस्ट, टू tablespoon है ये, इसको हम डाल के और ग्रेव में मिक्स कर लेंगे। सभी मसाला डालने के बाद मिक्स करते जाने से थोड़ा अच्छा होता है सुविधा, ताकि सब मसाला मिक्स होके पकते रहे। अब जो आलू हम निकाल चुके थे पहले, अब वो आलू को भी हम इस ग्रेव में डाल देंगे। और पहले ग्रेव को अच्छे से चला के उस आलू को मिक्स कर देंगे ताकि जो सारा ग्रेव का गुडनेस है वो आलू हमारा अच्छी तरह से ले सके। पूरा अच्छे से मिक्स करना है ताकि पूरा मसाला आलू में मिक्स हो जाए इसमें। अब इसमें हम seven to eight tablespoon curd देंगे। Curd ऐसे ही ऊपर दे देना है आपको, मिक्स नहीं करना है अभी। पहले अच्छे से भेपर से वो मसाला सोख कर जाए, तब Curd को ऐसे ही दे के ढक देंगे। अब हमारा देख सकते हैं इसमें दाल इसमें दालचीनी, लवंग और नमक और Lemon दिया हुआ है। जब पानी गर्म हो गया तब इसमें हम Basmati chawal दे देंगे। हमारा हो चुका है चावल। अब इसको पहले चावल देंगे, फिर आलू बिरयानी देके, आलू देके फिर उसके ऊपर चावल दिया जाता है। आलू बिरयानी देके थोड़ा Garam Masala, प्याज देके फिर उसके ऊपर चावल दिया जाता है। देख सकते हैं अब स्टीमिंग का प्रोसेस हमारा पूरा प्लेटिंग तैयार है। अब इसमें स्टीम करेंगे। हमारा पानी गर्म हो चुका है। अब इसको हम इस पे रख देंगे ताकि हमारा पूरा अच्छी तरह से स्टीम होके पक जाए। कम से कम पंद्रह से बीस मिनट के लिए आप स्टीम करने के लिए छोड़ देंगे।
और ये सिलबट्टा से ऊपर रख देंगे ताकि जो वेपर है उसके अंदर ही रह जाए, तभी बहुत अच्छा लगता है खाने में। देख सकते हैं हमारा तैयार है। इसको मैं अच्छी तरह से चला के आपको दिखा रही हूँ कि ये कितना हेल्दी और कितना टेस्टी आप घर में बिना इत्तर, बिना गुलाब जल दिए इतना हेल्दी बिरयानी बना सकते हैं। और आप घर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा और प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपको ये कैसा लगा आलू बिरयानी। आप देख सकते हैं प्लेटिंग में कितना हेल्दी लग रहा है। इसमें पुदीना पत्ता भी दिया जाता है। मैं पुदीना पत्ता दी हूँ, आप भी पुदीना पत्ता दीजिएगा, बहुत अच्छा लगेगा। जब प्ले आप तैयार कर रहे हैं तभी आप पुदीना पत्ता दीजिएगा, बहुत अच्छा लगेगा आपको। ये प्लेटिंग हो चुका है। प्याज सलाद के साथ भी आप खा सकते हैं, Lemon और सलाद के साथ खा सकते हैं। प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Please subscribe my channel, please support कीजिए ताकि मैं आगे बढ़ सकूं और इससे अच्छे अच्छे वीडियो आपके लिए ला सकूं। Subscribe my channel. Thank you for watching.